अपने आसपास देखो तुम अपने आसपास बहुत चीज़े देखोगे तो उनकी एक-एक करके सूची बनाएंगे तामे के बरतन, सोने के जिवर, स्टील के बरतन, ब्रॉंज के पुतले, लोहे के कील, पानी, खड़िया, शक्कर, मेज, नमक, चाय, हवा इन सभी वस्तों को एकतरित रूप से हम पदार्त कहते हैं उन्हें मूल पदार्त कहा जाता हैं क्योंकि वे जगा घेरते हैं और उन्हें आकार होता है उनके गुणों के आधार पर उनके उपसमूह बनाओ एक समूह तामबा सोना और लोहे का हो सकता है क्योंकि वे तत्व हैं खड़िया, शक्कर, पानी नमक ये योगिक हैं स्टील, ब्रॉंज, हवा, चाय ये मिश्रन हैं तो द्रव्य का वर्गी करन करने का ये एक मार्ग है पानी, दूद, पीतल, चाय इनकी रचना अन्य मूल पदार्थों से बनी होती है जो रासाइनिक प्रक्रिया के द्वारा बड़ी कठी निता से अलग किये जा सकते हैं मूल तत्व बराबर, ये पदार्थ अंत तक मूल पदार्थ ही रहते हैं जैसे सूना, लोहा, आदी मूल पदार्थ होते हैं जो अन्य के रूप में भी अपने मूल गुनों में रहते हैं योगिक, वे पदार्थ जो रासाइनिक तरीकों से अपने मूल तत्वों में बदल सकते हैं जैसे पानी, S2, पानी के रासाइनिक प्रक्रिया S2 प्लस O S2 मूल तत्व है और O भी चाय में दूज शक्कर और चाय की पत्ती होती है इस योगिक से हम किसी भी प्रकार से दूज शक्कर और चाय की पत्ती अलग नहीं कर सकते हैं दो अथवा अधिक मूल तत्व जब रासाइनिक प्रक्रिया से एकतर आते हैं तब यौगिक का निर्मान होता है जबकि दो अथवा अधिक तत्व या यौगिक बिना किसी रासाइनिक प्रक्रियाश से एकत्र आते हैं तब मिश्रंट तयार करते हैं तुमने इसके बारे में पिछली कक्षाओं में सीखा है बहुतिक तरीकों से परमानु अत्वा अनुप्राप्त करना चात्रों के लिए असंभव है तो अब हम तामबे की तार लेते हैं उसके छोटे से छोटे टुकडे करो जो सरवादिक छोटा हिस्सा तुम्हें मिलेगा ज तुम्हें सोने का परमानु मिलेगा क्या तामबे और सोने का परमानु समान होता है क्या तुम दोनों के लिए एक ही कीमत अदा करोगे नहीं तामबे और सोने के परमानु समान नहीं है उनका दाम अलग-अलग होगा क्योंकि हम जानते हैं कि सोना बहुत महंगा है अलग पर कि तुम परमानु की व्याख्या अब बता सकते हो रासायनिक सयोग में हिस्सा लेने वाला मूल तत्व का छोटे से छोटा अविभाज अक्षय हिस्सा परमानु होता है परमानु पदार्त की सबसे छोटी इकाई होती है और उसमें जनकतत्व के सारे गुण होते हैं एक इनमूल तत्व के परमानु भी अलग-अलग होते हैं यह परमानु इतनी छोटे होते हैं कि वो आँखों से या योगिक सूक्ष्म दर्शी से भी नहीं दिख सकते तत्व का सबसे छोटा अवाज घटक परमानु होता है ऐसा पहली बार किसने कहा था क्या तुम्हें पता है भारतिय ब्यग्यानिक कनाद मुन ने इस वी संचटवी सताबदी में तत्व की अतिसूक्ष्म अविभाज अक्षय घटक को परमानु नाम दिया था ग्रीक तत्व वेता डेमोक्रेटिस ने इस वी पूर्व पांचवी शताबदी में यह प्रतिपादित किया था के मूल त कणों से बने होते हैं और उन कणों को विभाजित नहीं किया जा सकता द्रव के सूक्ष्मकंड को डेमोक्रटिस ने एटम नाम दिया ग्रीग भाषा में एटमॉस का अर्थ है विभाजित ना होने वाला तो अब खडिया का टुकडा लो हमें पता है कि खडिया एक यॉगिक ह चोटे चोटे हिस्से बनाते जाओ अंत में जो सबसे चोटा हिस्सा मिलेगा जो की चाक के गुर्ण दिखाता है वह अनू होगा इस चाक के अनू में कैल्शियम का एक परमानू का एक परमानू और ऑक्सिजन के तीन परमानू मौजुद होते हैं तो यॉगिक की सबसे के अनू में क्या अंतर है मूलतत्व के अनू में समान प्रकार के परमानू होते हैं यॉगिक का अनू अलग-अलग प्रकार के परमानू से बनता है H2O के अनू यॉगिक NACL के अनू यॉगिक CACO3 चाक के अनू यॉगिक Hydrogen का अनू कुछ सतत्यों के अनू एक परमानू केवल एक ही परमानू हो सकते हैं उदारण हिलीयम दो परमानू उदारण oxygen अत्वा बहू परमानू क दो से адिक परमानू उदारण oxygen यॉदी हो सकते हैं 1803 में डालttन ने परमानु को एक कठोर ठोस गोले के समान जिसमें कुछ भी संद्रचना नहीं हैं ऐसे रूप में परतीत किया था डालतन के ये परमानु सिद्धान्द के अनुसार परमानु में दरव्यमान का वित्रन सभी और एक समान होता है डाल्टन का परमानविक सिद्धान कहता है कि पदार्थ परमानों से बने होते हैं तथा परमानों अविभाज और अविनाशी होते हैं दूसरा एक ही मूल तत्व के सभी परमानू एक समान होते हैं तथा भिन्न तत्व के परमानू भिन्न होते हैं और उनके द्रविमान भिन्न होते हैं तीसरा यौगी की निर्मिती में एकत्रू होने वाले तत्वों का अनुपात निरंतर स्थाई रहता है चार रासायनिक अभिक्रिया में पूरा परमाणू सह हिस्सा लेता है तो अब हम पिछली कक्षा में सिखाये गए कुछ इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रयोग करेंगे जिसे परमाणू की संद्रचना समझने में आसानी होगी एक प्लास्टिक की स्केल लो और कागस के टुकडे लो प्लास्टिक की स्केल बालों पर रगडो और कागस के टुकडों के समीप लाओ तुम्हारा क्या निरिक्षन है कागस के छोटे टुकडे स्केल की ओर आकर्शित होते हुए दिखाई देते हैं क्यों हम कहते हैं कि रगन्य के कारण स्केल भारित हुई और कागस के टुकड़े आकर्शित हुए काज के रौड वर्रेशम एबोनाइट की चड तथा उन की साथ यही प्रयोक करने पर उपर की जूडियों में दो प्रकार के आवेश निर्मान होते हुए दिखे काज के रौड और उन धन आवेश विक्सित करते हैं सिल्क और एबोनाइट रुणा आवेश विक्सित करते हैं इसी वज़ा से बैग्यानिकों को विश्वास हुआ कि परमानों की कोई आंतरिक संद्रचन अवश्य ही है परमानों के अंदर धन आवेशित और रण आवेशित क होते हैं और उन्हें इलेक्ट्रॉन नाम दिया यह कंड बहुत हलके थे वे हाइडोजन परमानु से अठारा सो गुना हलके थे किन्तु यह देखा गया कि राजसायनिक अभिक्रिया में सहहिस्सा लेने वाले पदार्थों के परमानु विद्यत आवेशित द्रिफ्टी से धन आवेश का वितरन करते हैं और उसमें इलेक्ट्रॉन इस तरह से स्थापित किये कि जैसे पुडिंग में प्लम हो उसने धन आवेशित कणों को प्रोटॉन नाम दिया क्या तुम थॉम्सन द्वारा बनाई गई परमानु प्रतिकृति कैसे दिखेगी इसकी कलपना कर सक करते हो थॉम्सन की प्लम पुडिंग प्रतिकृति थॉम्सन के प्लम पुडिंग प्रतिकृति की आंतरिक संद्रचना डाल्टन के परमानों की प्रतिकृति से अलग है समान संख्या के धन आवेशित कण प्रोटॉन रेण आवेशित कणों को संतुलित करते हैं तथा परमा योगिक और मिश्रन में कर सकते हैं डायल्टन ने परमाणू को एक कठोर ठोसे गोले की समान प्रस्तूत किया जिसमें कुछ भी संदर्चना नहीं है ये प्रतिकृती सरजेजे थॉमसन ने सुधारी और इस तरह प्रस्तूत किया रण आवेश का संतुलंद रखने के लिए उन्होंने सूचा कि परमाणू में धन आवेश का वितरन करते हैं और उसमें इलेक्ट्रोन इस तरह से स्थापित किये कि जैसे पुडिंग में प्लम हूँ डाल्टन और सरजेजे थॉमसन ने प्रस्तूत किये हुए परमाणू की संरचना में क्या अंत्र है